आज हमारे पास क्या एक I F B की तेईस के जी की वॉशिंग मशीन है। वॉशिंग मशीन में क्या दिक्कत आ रही है, इसकी बी एफ डी स्टार्ट करते ही मशीन पे अलार्म ब्लिंक कर रही। सामने आपको दिख रहा होगा ये वार्निंग का अलार्म बार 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 दिए जा रही है। तो हम जैसे ही बाहर से मशीन को कमांड देते हैं तो ये क्या दे देती है, यहाँ पे वार्निंग का अलार्म दे रही है। हम एक बार और इसको करके देखते हैं। देखिए यहाँ से हमने स्टार्टिंग का दिया और स्टार्टिंग का जैसे ही हम दे रहे हैं इसको यहाँ पे आपको दिख रही होगी ये बी एफ डी लगी हुई, इस पर ये कंटिन्यू ब्लिंक कर रही अलार्म अलार्म, ये देखो जिस पे आर एल सिक्स लिखा आ रहा है। अब हमारा हुआ क्या, इसमें हम रीसेट भी कर रहे हैं तो ये रीसेट करके हमारी मशीन को स्टार्ट कर नहीं रही है। देखिए अभी जैसे ही हम इसको ऑटो मोड पे भी जा रहे हैं तो ये ऑटो मोड पे जा नहीं रही है। अब एक छोटा सा आसान तरीका क्या करते हैं, हम यहाँ से मोटर के कनेक्शन गए, यहाँ से हमारी ये तार हटाते हैं हम और इसको रीसेट करते हैं। फिर क्या होता है, यदि ये रीसेट हो गई, देखिए अभी ये रीसेट हो गई है। अब हम इसको ऑटो में डाल देंगे। जैसे ही हम इसको ऑटो में डाल रहे हैं अब वो अलार्म नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा। हम एक बार और इधर से सामने से मशीन से चालू करके देखते हैं, पीएलसी से, मशीन के सिस्टम से। देखिए अभी वो अलार्म यदि नहीं आ रहा तो हमारी मोटर सिर्फ क्या हुआ है, हमारी मोटर की जो बॉडी है वो शॉर्ट हो गई, यानी हमारी मोटर यहाँ पे ख़राब हो गई है। मोटर ख़राब हो गई, इसलिए हमारी बी एफ डी किस चीज़ का अलार्म दे रही है बार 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 कि आपकी मोटर जो नीचे है वो शॉर्ट हो चुकी है, यानी मोटर ख़त्म हो गई हमारी। फिर भी हम इसको एक बार अच्छे से चेक करते हैं, पूरी मोटर को खोलेंगे, ओपन करके देखेंगे कि हमारी मोटर में क्या दिक्कत है। देखिए फटाफट हम इस मोटर को बाहर खोल लेते हैं। जो नीचे चार नट लगे लगे हुए हैं इनको फटाफट फटाफट खोल देते हैं और खोल के हम मोटर बाहर निकाल लेते हैं और इसको हम बढ़िया मेगर वगैरह से चेक करेंगे और मेगर से चेक करके इसको थ्री फेज़ की सप्लाई भी देकर हम चेक करेंगे। यदि ये थ्री फेज़ की सप्लाई देने पे ये मोटर ट्रिप कर रही है तो हमारा पक्का है कि मोटर चला गया। और यदि थ्री फेज़ देने पे हमारी मोटर फेज नहीं कर रही है, ट्रिप नहीं कर रही है, तो हमारी मशीन में कहीं से भी हमारी मोटर के साथ अर्थ आ रहा है या हमारी मोटर में टू फेज़ जा रहा है। अब इतने सारे काम करने से पहले कभी भी मोटर की सप्लाई चेक कर लें आप भी, ठीक है। अब हमने क्या इसको बाहर कर लिए, बाहर करके हमने इसको मेगर से भी चेक कर लिया है, मेगर से चेक भी हमने इसको अच्छी तरीके से किया है।
इस मोटर को अपन ने देखो इंसुलेशन टेस्टर से भी चेक कर ली, फिर भी अपन को शॉर्टिंग नहीं दिख रही। मेगर से भी टेस्ट कर ली, फिर भी नहीं हो रही, और मीटर से चेक कर ली तो भी नहीं।
ये बॉडी शॉर्ट बिल्कुल भी नहीं दिखा रही, मगर क्या हो रहा है इसकी कंटिन्यूटी में अंतर आ रहा है।
अब अपन इसको डायरेक्ट चला के देखते हैं और फिर इसको अपन देखते हैं।
जैसे मोटर की वाइंडिंग की आप कंटिन्यूटी नापोगे, थ्री फेज़ की मोटर है तो तीन चार तीन चार कंटिन्यूटी आने चाहिए, मगर किसी में ये दो दिखा रही, किसी में सात दिखा रही है।
ये ट्रिप कर रही है बार बार, जैसे इसमें सप्लाई देते हैं ट्रिप कर रही है, मगर बॉडी शॉर्ट वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं दिखा रही है। अपन ने ये इंसुलेटर टेस्टर होता है हज़ार वोल्ट का, इससे भी चेक कर ली, मल्टीमीटर से ही, अपन इसको चला के देखेंगे।
अब इसका इशू क्या, अब हम सीधा सा इसका एक फाइनल रिजल्ट ढूंढा हमने, सब चीज़ ना करते हुए हम सीधा इसको थ्री फेज़ देंगे डायरेक्ट एमसीबी की मदद से।
और चलाने के बाद भी यदि ट्रिप कर रही है तो फिर अपन इसको खोल के देखेंगे, ये बॉडी शॉर्ट नहीं हुई, मगर इसकी वाइंडिंग अंदर से हो सकता है सिक गई हो।
और यदि हमारी मोटर चल गई तो हमारी मोटर में कोई फॉल्ट नहीं है और इसमें हम मोटर की जगह हम दूसरी जगह फॉल्ट ढूंढेंगे।
सिकने के कारण क्या होता है, कभी कभी बॉडी शॉर्ट नहीं दिखाती, मगर मोटर अंदर से ट्रिपिंग करने लगती है। फिर अपन इसको क्या करेंगे, रिपेयरिंग करके देखेंगे।
और हंड्रेड परसेंट क्या हुआ है इसमें, ये मोटर ही ख़राब हुई है, क्योंकि बीएफडी पे चलने वाली मोटर इतनी जल्दी ख़राब भी नहीं होती और ये <clears throat> हमने क्या इसको थ्री फेज़ की सप्लाई यहाँ से डायरेक्ट दी मोटर को, और जैसे ही हम इसकी एमसीबी उठा रहे हैं, देखिए आप, ये हमने एमसीबी उठाई तो सीधा ट्रिप मार गई है।
अभी हम क्या करते हैं, इसमें तीनों कनेक्शन दे दिए और आगे इसको चेक करेंगे।
अब ट्रिप मार गई, देखिए यहाँ पे एक दो राउंड मोटर निकाल भी रही है, मगर ये ट्रिप कर रही है। हमने इसीलिए इसको सीधा दिया तो ये मोटर सीधा ब्लास्ट कर रही है। मोटर ब्लास्ट कर रही है तो इसका मतलब जो हमारी वीएफडी पे एरर आ रहा था वो बिल्कुल सही एरर आ रहा था कि हमारी मोटर की वाइंडिंग शॉर्ट हो गई है, अंदर से शॉर्ट हो गई बाहर। अब क्या हम इस मोटर को खोल के जैसे ही हमने देखा जो आपको वाइंडिंग दिख रही है, ये क्या वाइंडिंग हिट हो गई है। हिट का मतलब समझ है आप, इसका इंसुलेशन क्या हो गया, ख़राब हो गया है। तो ये अंदर से खोलने के बाद हमको दिख रही। अब हम इसको दूसरी तरफ से भी फटाक से खोल के देख लेंगे। अब हमको पक्का कंफर्म हो गया कि हमारी मोटर ही ख़राब हुई है। अब देखिए यहाँ से और हम इसको खोल के देखते हैं कि हमारी मोटर में क्या दिक्कत हो गई। आपको जैसे दिख रहा होगा कलर में पूरी वाइंडिंग इसकी हिट हो गई है। हिट हो गई है तो क्या है, जैसे थ्री फेज इसमें जा रहे हैं तो ये शॉर्टिंग पैदा कर रही है, ठीक है। और फटाफट फटाफट हमने इसको खोल के देख लेते हैं, पेपर वगैरह सब हटा के भी देखो। आपको जो मोटर दिख रही होगी ना, ये शायद कैमरे में सही नहीं दिख रही, इसमें हीटिंग हो गई है। जो मोटर हीट होके क्या होता है, बी एफ डी पर स्लो स्लो चलना पड़ता है मोटर को। तो स्लो स्पीड में क्या होता है, एक लंबे टाइम बाद मोटर अपनी क्या हो जाती है, हीट हो जाती है, इसकी वाइंडिंग हिट हो जाते हैं। हीट होने के कारण बी एफ डी हमारी एरर देने लगती है कि इसका इंसुलेशन शॉर्ट हो गया या वाइंडिंग शॉर्ट हो गई। अब हमारे पास स्टोर में दूसरी मोटर होना चाहिए फटाक से लगाने के लिए। हम स्टोर से अपनी दूसरी मोटर फटाक से उठा के लाएंगे और इसको बदल देंगे। और पहले वाली मोटर को हम क्या करेंगे, रिवाइंडिंग पे भेज देंगे फटाफट। क्यों? क्योंकि इतना टाइम होता नहीं है बड़ी बड़ी लॉन्ड्री मशीनों में कि हम किसी मोटर के चक्कर में दो दिन चार दिन रुके रहें। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको मोटर को यहाँ पे नीचे हमने खोली थी, यहाँ से फटाफट फटाफट वहाँ पे हम लगा देंगे। ये चारों नटों पे इन ब्लॉक की मदद से लगा देंगे। मगर मोटर लगाने से पहले आपको ये हमेशा ध्यान रखना कि आप इसके कनेक्शन कहीं पर भी कहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये रिवर्स फॉरवर्ड मोटर चलती है, इसमें कुछ पक्का नहीं है, अगर आपको यहीं देना है। मगर लगाने से पहले आपको इसमें एक विशेष ध्यान रखना होगी कि मोटर को आपको उल्टा ही लगाना है। और लगाने से पहले हम इस मोटर को थ्री फेज दे के और चला के देखेंगे कि ये हमारी मोटर में कोई एरर तो नहीं है, नहीं तो लगाने के बाद पता चला कि हमारा पूरा मेहनत ही बेकार चला जाए। अब देखिए हमने इसमें फटाफट फटाफट इसमें तीनों फेज दे दिया, आप कहीं भी दे सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। इसको दे के फटाक से हम इसको चला के देखेंगे अभी हमारी मोटर में कोई एरर वगैरह तो नहीं आ रहा है। यदि एरर आ रहा होगा तो हम क्या करेंगे, इस मोटर को रोक देंगे यहीं कहीं और हमारी मोटर इसका मतलब ख़राब हो जाएगी। यानी पूरी मेहनत ख़राब होने से बढ़िया हम फटाफट इस मोटर को थ्री फेज देते हैं बी एफ डी के थ्रू, कसने से पहले। क्यों कसने से पहले हम इसलिए दे रहे हैं कि यदि हमारी मोटर में कोई एयर एरर हुआ या मोटर ख़राब हुई, बाइंडिंग में शॉर्ट हुई या और कोई अर्थिंग हुई, तो हमें कस लाएंगे पूरी, पर कस ली हमने तो फिर हमको खोलना पड़ेगी दो बार, और खोलनी पड़ गई तो क्या होगा, पूरी मेहनत बेकार हो जाएगी। अब हम क्या करा, इसमें थ्री फेज यहाँ से फटाफट दे दिए। आप कोई भी कहीं भी देख सकते हो, उनको खींच के एक बार देख लें, टाइट हो गए। अब हम क्या करेंगे, इसको मोटर को चलाएंगे, मोटर को चला के देखेंगे यदि हमारी बी एफ डी में एरर नहीं आ रहा तो हमारी ये मोटर बिल्कुल सही है।
देखिए जो सामने आपको दिख रही है, अभी इसमें कोई एरर वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं है और ऑटो मोड पे है हमारी मशीन, ठीक है। देखिए अब सामने आपको ऑन दिख रही होगी और ऑटो मोड का इंडिकेशन दिख रहा होगा। और हम यहाँ से ऑन करेंगे इसको। ऑन करके हमने क्या लोड बैलेंसिंग पे, यानी सीधी हाई स्पीड पे लगा दी इसको हाइड्रो पे। अब देखिए ये मशीन सीधा से अधिक चल रही है बराबर, अभी ऐसी कोई भी इसमें दिक्कत नहीं आ रही। देखिए ना कोई अलार्म है, कुछ भी नहीं है, इसकी फ्रिक्वेंसी भी बराबर ये दिखा रही है जितनी अपनी मोटर में सेट होती है। अब क्या होता है इसमें स्पीड कम ज़्यादा कम ज़्यादा washing मशीन के हिसाब से सेट होती है और वो चलती रहती है। देखिए अब ये हमारी मोटर बराबर यहाँ पे चल रही है, मोटर में ऐसी कोई दिक्कत होती है, ये मोटर क्या करती है अपनी ट्रिप करती। देखिए बराबर हमारी मोटर यहाँ पे चल रही है, अभी स्लो स्पीड में ही चल रही है मगर ऐसी कोई दिक्कत है नहीं है। अब इस मोटर को हम फटाक से उल्टा करके बैलेंस लगा के इसको कस देंगे। आप इसको चेक वगैरह भी कर लें ऐसे कि इसमें कोई शॉर्टिंग वॉर्टिंग का प्रॉब्लम बिल्कुल भी ना हो, करंट वगैरह बिल्कुल भी ना आए। इसमें आ रहा है करंट तो हमारी बीएफडी फिर से एरर दे देती। अब देखिए आपको इसको ऊपर के ऊपर चिपकाना है फटाक से, ऐसा का ऐसे ही, जैसे उल्टा चिपकेगा ये मोटर। इन ब्लॉकों की मदद से पहले उल्टा यहाँ पे रख लें इसको, ठीक है, फिर नट कसे, क्योंकि उल्टा कसने में मोटर बहुत दिक्कत होती है। देखिए अब हमने इसको कस दिया, पूरा बैलेंस कर दिया और बैलेंस करके इसको हम क्या करेंगे, चला के देखेंगे। आप बिना चलाए बिल्कुल ना जाएं, क्यों? क्योंकि मोटर में यदि कोई भी एरर होगा, कुछ भी प्रॉब्लम होगी अनबैलेंसिंग की, तो क्या होगा, हमको अभी मशीन खुली हुई है पूरा पता लग जाएगा। और जैसे ही पूरा पता लग गया हमारा, देखिए अब हमारी ये मशीन रन हो गई है। रन हो गई यानी हमारे को इसमें जो भी प्रॉब्लम थी सिर्फ हमारी मोटर की दिक्कत थी और कोई दिक्कत नहीं थी। अब हमारी मशीन ऑटोमेटिक चलने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब ये हमारी कौन सी है, तीस के जी की washing मशीन थी जो रिपेयर होकर तैयार हो गई। सिर्फ इसमें मोटर का इशू था और भी कुछ नहीं। हमने मोटर बदल दी है इसकी, हमारे पास स्पेयर रहती है तो हमने देखी बराबर एकदम सही काम कर रही है, इसमें ऐसा कोई भी दिक्कत।